हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त अजीत और आज की इस वीडियो में हमारे पास दोस्तों जो सेट है वो है एक्साइड का मैजिक। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका मॉडल नंबर होगा दोस्तों एक हज़ार बी ए, एक हज़ार पचास बी ए करके है, बारह वोल्ट का ये हमारा सेट है। इसकी दोस्तों जो प्रॉब्लम है मैं अभी आपको यहाँ पे चेक करके दिखा देता हूँ। इसमें हमारा मेंस एक्सेप्ट नहीं करता मेन दो सौ बीस पे। यहाँ पे हमने इसे कनेक्ट कर दिया है और जब ये वोल्टेज कम होता है तो मेंस एक्सेप्ट कर लेता है। यहाँ पे मेन दो सौ बीस हम कनेक्ट कर रहे हैं और यहाँ पे डिस्प्ले पे देखिए, यहाँ पे कोई इंडिकेशन नहीं है, मेंस ऑन की एलईडी बिल्कुल ग्लो नहीं कर रही है और बाकी ऑन ऑफ अच्छे से कर रहा है। यहाँ पे मैं डिस्प्ले पे दिखा रहा हूँ आपको ऑन ऑफ करके। यहाँ पे थोड़ी सी इसकी ब्राइटनेस कम है एलईडी की और यहाँ पे देखिए ऑन ऑफ अच्छे से कर रहा है, केवल मेंस एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा है। यही दोस्तों इसकी प्रॉब्लम है और अभी हम आपको दिखाएंगे ये कैसे कम वोल्टेज पे मेंस एक्सेप्ट कर लेता है। तो यहाँ पे मैं इसकी मेन दो सौ बीस वायर निकाल के और हमारा जो बैरेक है उस पर हम लगाएंगे यहाँ पे, और इसमें इनपुट वोल्टेज दोस्तों हम डालेंगे एक सौ चालीस या एक सौ पचास के आसपास और अभी देखेंगे क्या एक्सेप्ट कर लेता है। तो यहाँ पे हम कर लेंगे एक सौ साठ वोल्ट के आसपास या एक सौ पचास पे हम कर लेंगे इनपुट। इनपुट हमने दोस्तों यहाँ पे डाल दी है एक सौ पचास वोल्ट और आप देख सकते हैं इसने तुरंत मेंस एक्सेप्ट कर लिया है। यहाँ पे चार्जिंग की एलईडी भी ग्लो कर रही है और जैसे अभी हम इसको बढ़ाएंगे कर लेंगे इसे दो सौ बीस या दो सौ चालीस के आसपास इसे रख देते हैं, हम कर लेते हैं इसे दो सौ तीस वोल्ट के आसपास और अब देखते हैं क्या इसमें मेंस ऑन है या एलईडी बंद हो गई। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एलईडी नहीं, बिल्कुल ग्लो नहीं कर रही है और इसने मेंस एक्सेप्ट नहीं किया है, ये बैकअप मोड पे फिर से आ गया है। और वोल्टेज दोस्तों आप देख सकते हैं दो सौ तीस या चालीस वोल्ट के आसपास आपको दिख रहे होंगे और यहाँ पे ये मेंस की एलईडी बिल्कुल ग्लो नहीं कर रही है, यानी कि ये बैकअप मोड पे है अभी, इसने मेंस एक्सेप्ट नहीं किया। तो यही दोस्तों इसकी प्रॉब्लम है जिसमें वोल्टेज कम मिलती है डेढ़ सौ या एक सौ साठ सत्तर के आसपास, तो ये मेंस एक्सेप्ट कर लेता है और बाकी दो सौ या दो सौ पचास के आसपास ये मेंस एक्सेप्ट नहीं करता। तो चलिए दोस्तों इसमें चेक कर लेते हैं कि प्रॉब्लम हमारा कहाँ से हो सकता है। सबसे पहले दोस्तों हम इसकी बैक पैनल पे चेक करेंगे क्या इसमें कोई ऐसा स्विच लगा है। तो यहाँ पे एक आपका केवल आउटपुट सॉकेट है और आउटपुट रीसेट स्विच है, बाकी इसमें और एक्स्ट्रा स्विच नहीं है। जैसा कि ल्यूमिनस में आपको यूको मोड और you UPS mode की स्विच लगी हुई दिख जाती है, बाकी इसमें कोई स्विच नहीं लगी है ताकि हम इसको एडजस्ट कर सकें। अब दोस्तों इसमें चलिए देखते हैं कि इसकी प्रॉब्लम कहाँ से हो सकती है। तो सबसे पहले दोस्तों हमने इसके कवर को यहाँ पे ओपन किया हुआ है और पीसी पीसीबी आप देख ही रहे हैं, यहाँ पे पीसीबी आप देख सकते हैं। और मैं थोड़ा सा इसमें जूम करके दिखाना चाहूँगा, एक इसमें प्रीसेट लगा हुआ है ब्लू कलर का, थोड़ा सा मैं इस पर जूम कर दूँ ताकि आपको क्लियरिटी दिख जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक प्रीसेट लगा हुआ है और इसी ये प्रीसेट दोस्तों मेन सेंस करने के लिए है। तो हम दोस्तों अभी इसी प्रीसेट से इसको एडजस्ट करके ठीक कर लेंगे। सबसे पहले इसे ठीक करने के लिए हम वोल्टेज इनपुट कर लेते हैं दो सौ चालीस या दो सौ पचास के आसपास। हमने इसे दो सौ चालीस के आसपास, तीस के आसपास रख लिया है और अभी भी देखिए यहाँ पे मेंस एक्सेप्ट नहीं कर रहा है।
अब दोस्तों इसे सेट करने के लिए हमें चाहिए एक अलाइनर, जो कि पतला आपके पास स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए। इसी से आप प्रीसेट को एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक ही हाथ से वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन फिर भी दिखाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। प्रीसेट को हम थोड़ा थोड़ा घुमा रहे हैं यहाँ पे, देखिए। और अभी जैसे ही मेंस एक्सेप्ट कर लेगा तुरंत प्रीसेट को घुमाना बंद कर देंगे, छोड़ देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसने मेंस ले लिया है, मेंस एक्सेप्ट कर लिया है और चार्जिंग की एलईडी भी ग्लो कर रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेंस एक्सेप्ट कर लिया है, चार्जिंग की एलईडी भी ग्लो कर रही है। और अब आप देखिए यहाँ पे वोल्टेज जो हमारे 240 या 230 पे मेंस एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे, वहाँ पे हमारा मेंस एक्सेप्ट कर लिया है। यहाँ पे मेंस एक्सेप्ट एक्सेप्ट कर लिया है। और वोल्टेज दोस्तों जो हमारे हैं वो 240 या 250 के आसपास हैं। तो इस तरीके से आप ठीक कर सकते हैं। अब एक बार दोस्तों हम इसमें ये चेक कर लेते हैं क्या ये अब हमारा 150 या 160 के आसपास जो पहले मेंस एक्सेप्ट कर रहा था वो कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि अब ये 150 के आसपास भी यानी मेंस एक्सेप्ट कर रहा है। और चाहे हम इसको 200 या 250 पे कहीं भी इसको कर दें तो ये अब हमारा इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। जैसा कि पहले हो रहा था कि जैसे हम 240 या 250 के आसपास करते थे वो मेंस एक्सेप्ट करना बंद कर देता था। यहाँ पे आप देख सकते हैं अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों आप इस प्रीसेट से एडजस्ट कर सकते हैं, जो आपका ब्लू कलर का प्रीसेट लगा हुआ है आप इसी से मेंस कर सकते हैं, मेंस एक्सेप्ट कर सकते हैं, जैसा हमने आपको बताया इस तरीके से सेट करके। तो वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट भी कर दीजिए, ताकि ऐसे ही वीडियो दोस्तों आपके लिए मिलती रहे। हम दोस्तों मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में और कोई नई फॉल्ट के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।